हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। जो भी छात्र नेवी की अगली भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं, तो मैं उन सभी स्टूडेंट्स को बता देना चाहता हूं कि नेवी की जो अगली भर्ती निकाली जाएगी उसका नोटिफिकेशन जून में जारी होगा। इसलिए मैं नेवी की तैयारी अभी से शुरू करवा रहा हूं। ये हमारा नेवी का पहला वीडियो होगा और यदि भर्ती से रिलेटेड कोई भी आप बात पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करें। इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यदि आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड कलर के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बगल में ही आपके बेल आइकॉन होगा, जब आप इसे ऑन करते हैं तभी मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाती है। तो देखिए, इसमें आपको संविधान से कुल उनचास क्वेश्चन मिलने वाले हैं। संविधान से दो से तीन क्वेश्चन नेवी के एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं। स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को क्या कहते हैं? तो जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को लोकसभा कहते हैं। अगला क्वेश्चन, संविधान में लोकसभा के सदस्यों की मूल संख्या क्या है? तो संविधान में लोकसभा के सदस्यों की मूल संख्या है पाँच सौ बावन। अगला क्वेश्चन, वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं? तो वर्तमान में लोकसभा में पाँच सौ पैंतालीस सदस्य हैं। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में नामित कर सकता है? राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के दो प्रतिनिधियों को लोकसभा में नामित कर सकता है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा में किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? तो लोकसभा में जनसंख्या के आधार पर सीटें आवंटित होती हैं। अगला क्वेश्चन, वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों को आवंटन किस पर आधारित है? वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर स्थानों को आवंटन पर आधारित है। अगला क्वेश्चन, कौन सी लोकसभा के चुनाव चार चरणों में हुए? तो चौदहवीं लोकसभा के चुनाव चार चरणों में हुए। अगला क्वेश्चन, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए।
कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? उत्तर प्रदेश राज्य प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र महाराष्ट्र राज्य में है। अगला क्वेश्चन, किस राज्य में लोकसभा सदस्यों की संख्या सबसे कम है? नागालैंड, सिक्किम और मिजोरम में लोकसभा सदस्यों की संख्या सबसे कम है। लोकसभा का नेता कौन होता है? तो लोकसभा का नेता प्रधानमंत्री होता है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा का नेता कौन होता है? तो लोकसभा का नेता लोकसभा अध्यक्ष होता है। भूतपूर्व सांसद सदस्यों को पेंशन व्यवस्था कब लागू की गई? तो भूतपूर्व सांसद सदस्यों को पेंशन व्यवस्था 1976 में लागू की गई। लोकसभा में कम से कम कितने सत्र जरूरी होते हैं? तो लोकसभा में कम से कम वर्ष में दो बार सत्र जरूरी होते हैं। अगला क्वेश्चन, लोकसभा को कौन भंग कर सकता है? तो लोकसभा को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर भंग कर सकता है। वित्तीय बिल कहाँ पास हो सकता है? तो वित्तीय बिल ये लोकसभा में पास हो सकता है। अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? तो अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा सदन में लाया जाता है। बजट किसके द्वारा पारित किया जाता है? तो बजट लोकसभा के द्वारा पारित किया जाता है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा के सदस्यों की नियोक्ता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय कौन करता है? तो लोकसभा के सदस्यों की नियोक्ता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है। अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहते हैं? तो अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को प्रोटेम स्पीकर कहते हैं। अगला क्वेश्चन, प्रोमेट स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रोमेट स्पीकर की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। अगला क्वेश्चन, कितने दिनों तक अनुपस्थित रहने पर लोकसभा के सदस्य की सदस्यता समाप्त हो जाती है? तो दो माह अनुपस्थित रहने पर लोकसभा के सदस्य की सदस्यता समाप्त हो जाती है। किस विधेयक को केवल लोकसभा ही पारित करती है? तो वित्त विधेयक को केवल लोकसभा ही पारित करती है।
अगला क्वेश्चन, मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी है? तो मंत्री परिषद की लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। अगला क्वेश्चन, किस अवस्था में संसद लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकती है? तो आपातकाल की स्थिति में संसद लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकती है। अगला क्वेश्चन, संसद एक बार में लोकसभा के कार्यकाल में कितने समय के लिए वृद्धि कर सकती है? तो संसद एक बार में लोकसभा के एक वर्ष के लिए कार्यकाल के लिए वृद्धि कर सकती है। किस वर्ष लोकसभा का कार्यकाल एक एक करके दो बार बढ़ाया गया? तो 1976 में लोकसभा का कार्यकाल एक एक करके दो बार बढ़ाया गया। अगला क्वेश्चन, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या है? तो राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ है प्रश्नोत्तर सत्र। अगला क्वेश्चन, यदि कोई व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य है तो क्या वह लोकसभा में अपना वक्तव्य दे सकता है? यदि कोई व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य है तो वह लोकसभा में हाँ अपना वक्तव्य दे सकता है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा सदस्य करता है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन नियुक्त करता है? तो लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष राष्ट्रपति नियुक्त करता है। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है। निर्णायक मत देने का अधिकार किसको है? तो निर्णायक मत देने का अधिकार लोकसभा अध्यक्ष को है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का सचिवालय किससे नियंत्रित होता है? तो लोकसभा का सचिवालय लोकसभा अध्यक्ष से नियंत्रित होता है। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में लोकसभा अध्यक्ष प्रमाणित करता है। अगला क्वेश्चन, किस समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है? तो नियम समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा का अध्यक्ष होता है।
लोकसभा महासचिव की नियुक्ति कौन करता है? तो लोकसभा महासचिव की नियुक्ति लोकसभा स्पीकर करता है। कोई स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया? के एस हेगड़े के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया। लोकसभा का जनक किसे माना जाता है? तो लोकसभा का जनक जी वी मावलंकर को माना जाता है। लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे अनंत शयनम अयंगर। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, किस लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सबसे लंबा रहा? बलराम जाखड़ कि लोकसभा के अध्यक्ष थे, इनका कार्यकाल जो है सबसे लंबा रहा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष या उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा के अध्यक्ष या उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा की अध्यक्षता लोकसभा का वरिष्ठतम सदस्य करता है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल अध्यक्षों के सम्मेलन का पदेन महासचिव कौन होता है? तो राष्ट्रमंडल अध्यक्षों के सम्मेलन का पदेन महासचिव लोकसभा महासचिव होता है। अगला क्वेश्चन, भारत के लोकसभा अध्यक्ष किस देश के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह होते हैं? तो भारत के लोकसभा अध्यक्ष इंग्लैंड देश के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का सचिवालय किसके प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण एवं नियंत्रण का कार्य करता है? तो लोकसभा का सचिवालय लोकसभा अध्यक्ष के प्रक्षेपण एवं नियंत्रण का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन, भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष है मीरा कुमार।